आज का दिन मंगल महिना 17 सितंबर और साल 2019 है ये आवाज रेडियोस रुमविश से निशर हो रही है बलुचिस्तान और दुनिया बर में पेश आने वाले वाकियात पर मुश्टमिल न्यूस ब्रेटिन के साथ मैं हूँ हुमेरा बलुच मामुल की खबरों की तरफ जाने से पहले आज की एहम तरी खबर पेश करते हैं बलुचिस्तान बर में पाकिस्तानी फोर्सेस की नाइसाफियों का सिल्सला जारी है गुमशिदिया मसक शुदा लाशें बलुचिस्तान का अल्निया है बलोचस्तान में टाचर सेल में खवातिन के साथ जिंसी ज्याद्टी के वाकियात बलोचस्तान के लिए नहीं नहीं हैं लेकिन इस हफ़ते दो वाकियात मीडिया पर रिपोर्ट हुई हैं हवारा में माश्की के एक बच्ची के साथ पाकिस्तानी फोर्सिस की ज्यादते मीडिया में पहली मरतबा एक खातुन ने अपनी जुबान में शाल पेस कलब के सामने ये बताया है कि इनके साथ पाकिस्तानी फोर्सिस ने टाचर सेल में ज्यादतिया की है आएं इस खबर के तफसीर सुनें गौादर की एक बलोच तालिबा हानी गुल ने इनकिशाफ किया है कि उसे उनके मंगितर मुहम्मद नसीम के हमरा कराची से पाकिस्तानी खुफिया इदारों के अहल कारून ने हिरासत में लेकर तीन महीनों तक टार्चर सैलूम में कैद किये रखा और दोरान हिरासत खुफिया इदारों के अहल कारून ने उने तशद्द और ज्यादती का निशाना बनाया है हानी गुल ने कुईटर पिरेस कलब के सामने काएम वाइस फार बलोच मिसिंग परसंस के इतिजाजी कैम्प में आकर इस हवाले से मीडिया को तफसीला से आगा किया है हानी गुल बिंत मुहमद आरिफ ने अपने गुमशुदगी और रहाई और अपने साथ होने वाले वाके की तफसीलात मीडिया को बताते हुए कहा के पांच महीने कबल मुझे और मेरे मंगतर मुहमद नसीम सकने गौादर को पाकिस्तानी खुफिया इदारों के अह कारूं ने तीन महीनें तक जबरी गुमशुदगी का शिकार बनाने के बाद रहा कर दिया जबके उनके मंगतर मुहमद नसीम पांच महीने गुजरने के बावजुद ताहल बाजयाब नहीं हो सके हैं उन्हों ने कहा कि अपने रहाई के वक्त मैंने बहुत कोशिश की कि मे कि मजगूर अफराद पाकिस्तानी खुफिया इदारे आई एस आई के अहलकार हैं और सामने आने पर मैं उन्हें पैचान सकती हूँ उन्हों ने बताया कि दौराने हिरासत हमें तशद्द का निशाना बनाते हुए इकरार कराने की कोशिश की गई कि हमारा तालुक ज्यादती का शिकार बनाया जा रहा है एक जानेब हमें कहा जाता है कि बंदुख फैंकर कलम उठाओ लेकिन दूसरी जानेब हमसे कलम और किताबे चीन कर पढ़ने नहीं दिया जाता है हानि गुल ने सवाल उठाते हुए कहा कि क्या बलूच इनसान नहीं है कश्मिर के हकूप के लिए दावे किये जाने वाले पहले बलूच तौन को जल्म और जादती का शिकार बनाया जा रहा है उन्होंने कहा कि पहले बलोच मर्दूं को जबरी तोर पर लापते किया जाता था लेकिन अब मेरी तरह बलोच खवातिन को भी जुल्म का शिकार किया जा रहा है। हानी गुल ने सवाल उठाया कि मुझे किस जर्म में लापते किया गया। गोटकी में एक स्कूल के हिंदू प्रिस्पर पर तोहिन रिसालत का इल्जाम लगा कर तमाम हिंदू के अमला को नुक्सान पहुचाया गया गोटकी में हिंदू के कुल आबादी 30 पीसद बताए जाते हैं गोटकी के ताज़त तरीन सुरत हाल पर हमारे निमाएंदेने पाकिस्तान हिंदू कौंसल के रहनमा पाकिस्तान के मेंबर कौम एसमबली जनव रमेश कुमार से राप्ता करके उन से इस बारे में तफसील पूचे अब मामूल की खबरें नश्रियात की तरफ चलते हैं हेडलाइन पेश करेंगी सारिन बलूच बलूच स्थान एक और बलूच तालबा का पाकिस्तानी एदारों के हाथों अपने मंगेतर समयत कराची से लापत गी और तीन माह तक तशद्द और ज्यादती का शिकार रहने का इनक्शाफ बलूच स्थान वादी मश्के के मुखतल फिलाके पाकिस्तानी फोर्सिस की बरबरियत के जद में बलूच लिबरेशन टाइगर्स ने तुम्प में मुखबर की हलाकत की जिमेदारी कुबूल कर ली आवारान में बलूच तालिबा के साथ जियादती बत्तरीन दरिंदगी और बलूच गहरत पर हमला है बी आर एसो पंजगूर से बारुदी सुरंग बरामत तुम्प में एक शखस कतल जबके औरमड़ा से लापता शखस बाजयाब मस्तुन के जान लिवा खुदकुश हमले में पाकिस्तान का बहारती जासुसों की शनाखत का दावा कुईटा मजीद चार मसख शदा और नाकाबल शनाखत लाश दश्ट के कबरिस्तान में दफन बलूच तान मुखतलिफाद साथ वाकियात में पांच अफराद हला खेबर पखतन खोगा में पाकिस्तानी फुरसिस में हमला मुताद्ध हलाक जख्भमी सिंद गोटकी में हिंदू बरादरी के मंदिर और अमलाक पर हमला करने वालों के खिलाफ मधुद्मा दर्ज अफगानिस्तान अफगान और अमरीकी फोर्सिस का मश्तरका अपरेशन नवे तालबान हलाक 20 जखमी सौधी तनसिबात पर हमला एरान जिम्मदार हैं अमरीकी सदर शुमाली कोरियन सदर की तरफ से अमरीकी सदर को खत लिखने का इंकिशाफ अमरीकी रियासत न्योर्क में इलक्ट्रानिक सिग्रेट पर पाबंदी फिल्पाइन सदर का मुलक में रिशवत मांगने वाले अफसरां की पटाई और गोली मारने की अजाज़त कोलंबिया में तैयारा हादसा साथ अफराद हलाक दो जखमी अब खबरें तफसील के साथ हसब मामूल दोस्तिन मुराद से आवरान के इलाके वादी मश्के के पहाड़ी सिलसलों में पाकिस्तानी फोर्सिस की आपरेशन जारी है इतलाद के मताबक मश्के के अलाके आचरेन, हीनारी, बुजी और मुर्मासी के पहाड़ी सिलसले फोर्जी आपरेशन की जद में हैं मकामी जरा के मताबक दो दिन कबल पाकिस्तानी फोर्ज बड़ी तादाद में इन इलाकों में दाखिल हुई है और आज सुबस से फिर बड़ी तादाद में फोर्ज को इन इलाकों में दाखिल होते हुई देखा गया है ताहम इलाके में जारी फोर्जी आपरेशन और मुवासलाते निजाम नहोने की वज़े से मुकमल तफसीला तक रसाई हासल करने में मुश्किलात का सामना है बलोच लिबरेशन ट्राइगर्स के तरजमान मीरान बलोच ने जरुमबिश नियूज को अरसाल किये गए एक एमेल में गुजश्टे रोज केज के इलाके तुंप में दाजन के मकाम पर अबदुला वलद वली को फारिंग करके हला करने की जिमधारी कबूल करते हुए कहा है कि अबदुला को चंद मा कबल भी मजाहिमती साथियों को रियासत के सामने सरंडर करवाने और उन्ही सरंडर शुद सर्मचारों के जरीए तन्जीम के जंगी वसाइल हासल करने के जर्म में हिरासत में लिया था लेकिन अलाकाई मौतबरिन की जमानत और इस शर्ट पर उ कुछ दुश्मन पालिसिन को तर्क करने के बजाए इनमे अदाफा किया इस दोरान मजगूरे शख्स ने मुसल्ह मुझाहिमती साथियों के रास्ते की नाकबंदी की ताहम तन्जीम के साथियों को बरवक्त इल्म हुआ तर्जमा ने मज़ीद कहा है कि इसके इलावत तुम्प में अब्दल्ला ने आम बलोचूं को खौफज़दा करने और आजदी पसंदों के लिए उनकी अखलाकी हमायत तर्क करवाने के लिए मुतादिद घरूम पर फारिंग की ताहम 12 सितंबर को तन्जीम के साथि दाजन के लाके में किसी तन्जीमी अमूर की सलसले में जा रहे थे जहां अब्दल्ला ने इन पर बंदुग तान लिया और जवाबी कारवाई में मारा गया बलोच रिपब्लिकन स्टूडन्स आर्गनाइजेशन के मरकजी आर्गनाइजर मीरान बलोच ने आवारान में एक बलोच बच्ची को जिन्सी जादती का निशाना बनाने की पुर्जोर अलफाज में मुझमत करते हुए उसे बत्तरी दरिंदगी और बलोच कौमी गहरत प निशाना बना कर बच्ची के घरवालों को खामोश रहने की धंकी दी है और जिस सिकूल में बलोच बच्ची को जिन्सी जादती का निशाना बनाया गया है वो सिकूल पाकिस्तानी फोर्सिस के जेरे दस्त है और सिकूल के असातिज़ का तालुग भी पाकिस्तानी फोर्सि इसकी दरिंदगी पर खामोश पाकिस्तानी सिवल सूसाइटी और इनसानी हकोग के इदारों की दास्ताने मुस्तक्बिल करीब में किताबों की जीनत बन जाएंगे किस तरह इन लोगों ने बलोच कौम की नसल कुशी पर खामोशी का लिबादा ओड़े रखा और तारीख में इन किरदारों को हमेशे बुरे अलफाज में रियाद रखा जाएगा पाकिस्तानी फोर्सेज ने दावा किया है कि बलोचिस्तान के जिल्ले पंजगूर में कारवाई के दवरान धमाकखेज मवाद बरामत किया गया है पाकिस्तानी फोर्सेस के मताबिक देशी साखत बारूदी सुरंग सर्च आपरेशन के दौरान सिया दंब गिच के करीब बरामत करके नाकरब बना दिया गया जिसका वजन 7-8 किलो गिराम है 7 अगस 2019 को और्मारे से पाकिस्तानी फोर्सेस के हातों जबरी तवर पर लापता होने वाले आवरान के इलाके जाओ के रहाइशी जईफल अमर शख्स मुहम्मद अली वलद अब्दुरह्मान बाज़ाब हो गए हैं केज के इलाके तुंप बाजर में नामालू मुसल्ला अफराद ने गाड़ी पर फारिंग करके एक शख्स को हलाक कर दिया है फारिंग से हलाक होने वाले शख्स की शुनाख्त गुलाम जुगार वलद चाचा हबीब के नाम से हुआ है जो मंद का रहाइशी है मकामी जराके मताबक फारिंग के बाद मुसल्ला अफराद मुक्तूल की गाड़ी भी अपने साथ ले गए हैं पाकستانी हुकाम ने दावा किया है कि पिछले सर मस्तुग धमाके में मलवच दो भारती जासीसों का सुराग लगा लिया ग्या है हकام ने इल्जाम आयद किया है कि स्वामी आसिम आनंद और गोबंद पार्ट इरान से बलोचिस्तान आये थे और मस्तुग में देशतगर्दी कराई थी पाकिस्तानी वजारते दाखिला के मताबिक भारती जासुसों की शुनाखत और तफसीलात एरान और अफगानिस्तान को भेज दिये गए हैं याद रहे गुजशता साल 13 जौलाई को आम इंतखाबात के मौके पर बलोचिस्तान के जिल्ले मस्तुग के इलाके दिरिंगड में एक जलसे को खुदकुश हमले में निशाना बनाया गया था जिसमें बलोचिस्तान अवामी पार्टी के उमीदवार सिराज रहसानी समित 129 जबके 200 के खरीब जखμे हुए थे कोईटा के सीवल इस्पटाल में चार लावारिस करार दिये जाने वाले लीद लाशईं को दश्ट के मकामी कبرستان में दफना दीया गया है मकामी जराय के मताबक सिवल इस्पताल कौईटा में बलोचिस्तान के मुखतले फिलाकूं से लाए गए चार अफराइद की लाशें नाकाबल शुनाख्त होने के बाइस लावारिस करार देकर एदी एंबूलेंस के जरीए दश्ट कबरिस्तान ले जाकर दफन कर दिये गए है वाजिर रहे कौईटा के नवाही इलाके दश्ट में कबरिस्तान बनाया गया है जिसमें अक्सर नाकाबल शुनाख्त मसख शुदालाशों को सरकारी सरपरस्ती में दफन करते हैं दूसरी तरफ बलोच कौम परस्त हलकूं का कहिना है कि ये मसख शुदालाशें लापता बलोच सियासी कारकुनों की होती हैं जने रियासत जान बूज कर शुनाख्त के जराय इस्तिमाल किये बगएर दफन कर देता है खुदार जीरो पॉइंट की करीब मजदा टरक की टकर से दो मोटर साइकल सवार जाम बहक हो गए हैं जाम बहक होने वाले हुमें से एक शुनाख्त अब्दुल्कादिर के नाम से हुई है दूसरी तरफ कुईटा किला अब्दुल्ला और नोश्की में पेश आने वाले ट्रैफिक हादिसात में एक ट्रैफिक पुलीस एहलकार समें दो अफराज जाम बहक हुए हैं जबके कुईटा में कंबरानी रोड केची बेक के आलाके में एक शखस ने अपनी 18 साल अब बहन को फारिंग करके कतल कर दिया है खाइबर पख्तुंख्वा के कबाईली इलाके जुनोबी वजीरिस्तान के तैसिल मकीन में पाकिस्तानी फोर्सिस पर रिमोट कंट्रोल बम से हमले हुआ है जिसके नतीजे में मतादद अहलकार मारे गए हैं मकामी जराय के मताबक बम हमला मकीन के इलाके पट जियारत में फोर्सिस के चेक पुस्ट के करीब हुआ है हमले की जिमदारी कल अदम शिद्द पसंद तन्जीम तहरी के तालिबान पाकिस्तान के तरजमान मुहम्मद खुरासानी ने कबूल करते हुए दावा किया है कि हमले में तीन हलकार मौके पर हलाक हुए है पाकिस्तान के सूबह सिंद के जिल गूट की में एक हिंदू उस्ताद पर तोहिन रिसालत के लिजाम आईद किये जानने के बाद मुच्ताल हुजूम की जानब से मंदर की बेहुरमती और हिंदू बिरादरी की दुकानों में लूट मार के लिजामात पर दरजनु के खिलाफ तोहिन मजब, नुक से अमान आमा और तोड़ पोर्ट के लिजामात के तहट तीन मुकद्मा दर्च किये गए हैं। सिंद पुलीस के मताबिक तीनों मुकद्मात के तहट पच्चास के करीब अफराद को नामजद किया गया है। और कापस ने बताया है कि अफ़गान सिकुरेटी फोर्च ने अमरेकी फजाईय की मदद से वार मामा जिल्ले में कारवाई की थी। अफगान नेशनल आडमी के तरजमान ने कहा है कि अफ़गान सिकुरेटी फोर्स ने दोराने आपरेशन कम से कम नवे दह UCT अर्छड हला सारव की तेल तनसीबत पर हमले पर तश्वेश का इजहार करते हुए कहा है के हमले के बाद दुनिया भर में तेल की कीमतों में फरक आएगा और तेल की जरूरत पूरी करने के लिए मैं ने महफूज जगार की इस्तिमाल की इजाज़त देदी है। तनसीबात पर हमले से मतलिक अमरीकी सदर का कैना था कि यकीन करने की वज़ा मौजूद है कि हम मुझरिम को जानते हैं ताहम अभी हम इस बात के मुझरिम करार देते हैं। हमें सौधी अरब के एलान का इंतिजार है, हमारा निशाना और हत्यार तयार है। जबकि अमरीकी सेनिटर लेंड ते ग्राहम ने अमरीकी हकूमत से मतालब किया है कि वो सौधी आयल रिफाइनरी पर हमलों के जवाब में एरनी तेल की तनसीबात पर हमला करे। ग्राहम ने ट्विट करते हुए लिखा कि अब वक्त आ गया है कि अमरीका एरानी इश्तियाल अंगेजी का नोटिस ले और अगर एरान इश्तियाल अंगेजी जारी रखता है या जोहरी अफजूदगी में इजाफा करता है तो एरानी तेल की तनसीबात पर हमलों का मनसूब इन हमलों की वज़े से तेल की आलमी रसद में फ़री तोर पर पांच फीसद कमी आ गई है और आलमी मंडी में ट्रेडिंग के आगास पर ही खाम तेल की एक बैरल की कीमत में 19 फीसद इजाफा हुआ है और वो 71.95 डालर फी बैरल तक जा पहुँची है शमाली कोरिया के रहनमा किम जोंग उनकी जानब से अमरीका के सदर डोनल्ड टरम्प को खत लिकने का इनकिशाफ हुआ है जिसमें उन्हों ने सदर टरम्प को दोरए शमाली कोरिया की दावत दी है जन्यूबी कोरिया के एक अखबार के मताबक अगस्त में लिखे गए खत्मे शमाली कोरिया के रहनमा ने अमरीका के साथ मुझारात के एक और दौर की खाहश का इजहार किया है अमरीका की रियासत न्यू यार के इंतिजामिया ने इलेक्टरानिक सिग्रेट की फरोगत पर पाबंदी आइद करते हुए तमाम दुकानों से मसनुई जाएके वाली इलेक्टरानिक सिग्रेट हटाने का फैसला किया है खबर रसां इदारे राइटर्स के मताबक पाबंदी काईला न्यू यार के गौर्नर ने इतवार को एक न्यूज कांफरेंस के दौरान किया है फिल्पाइन के सदर ने अपने मुलक के अवाम को हिदायत की है कि वो रुशवत तलब करने वाले सरकारी मुलाजमین और अफसरों की पिटाई करें और अगर आपके साथ आतिशी हत्यार हों तो इन अहलकारों को गोली मारतें जो रुशवत लेते हूं और करप्शन में मुलविस हों ताहम उने कतल ना करें सिर्फ जखमी कर दें और इस एकदाम पर उने जेल जाने नहीं देंगे फिल्पाईनी सदर ने कहा है कि अवाम टेक्स देते हैं सरकारी वाजबात अदा करते हैं और किसी एहलकार को उन से रुशवत तलब करने की जुरत नहीं होनी चाहिए कोलम्बिया में निजी कमपनी का एक तैयारे एरपोर्ट से टेक आफ के कुछ मिनट बाद ही एक रियाईशी इलाके पर जागिरा है तैयारे में नव अफराद सवार थे जिन में से साथ अफराद हलाक हो गए हैं और दो की हालत तश्वीशनाक है जिने इस्पताल मुन्तकिल कर दिया गया है तैयारे गिरने के बाद मलबे के टुकडे गरूम पर गिरे हैं जिस से उनको जुजवी तवर पर नुकसान पहुंचा है आज के न्यूस बिलेटन का इसी के साथ एक तताम होता है इजाज़त चाहती हूँ